मोहन यादव का बयान सामने आनोने का आगे हर संभाग में प्रिशासनिक बैठक की जा रही है निर्मान कारे और लौ एंड ओर्डर को लेकर समिक्षा की है मंत्री बधायक और सांसस्ते चर्चा हुई यूजनाओ के क्रियान वेन को लेकर चर्चा की गई है पीए मोदी के विजन को आगे बढ़ाया जाएगा ये कहना है सीएम डौक्टर मोहन यादव का संभागिय समिक्षा बैठक आज भुपाल संभाग की रखी गई थी और इस बैठक के बाद मुख्य मंत्री का बयान दी सामिया थी हमारे हर संभाग में निर्मान करयों की और लाइन अडर की दोनों की बेठके करें सभी जन्तुतियों के उसाथ में तो आज के सवसर प्रमान में विधायक, सांसत, मंत्री सभी लोग के साथ संयुक बेठक की है और जो जो सासन की योजना चल रही है, सारी योजनाओं के लिए जो तारी योजना बनी है उसका ठीक से क्रियानवन हो जाए मानि यश्वश्य प्रदान मत्री नरेद मोदी जी ने जो अगरह किया, एक खास करके चारो प्रकार की उनने अपनी प्रायरिटी बताई है तो महिला, किसान, युवा, गरीब, सभी योजनाओं के सासाथ अरूर सरिस्मा के काम भी हो और रोजगार प्रका हमारा अपना प्रदेश का चेहरा बने, मैंने इसी पर ध्याएंगी और जाबर बादता दीपक दिवेदी चुड़ रहे है, दीपक संभागवार बैठक आज बोपाल का नमबर था, मुख्यमंत्री का कहना है कि आने वाले समय में सभी संभागों की इसी तरह से बैठक ली जाएगी जी जी मैं बता दू कि लगातार संभागों की बैठक मुख्यमंत्री द्वारा ली जाएगी पर आज जो संभागों की बैठक हुई है इसमें और बोपाल संभाग, नर्मदापुरा संभाग के अधिकारी प्रोडेश के डी गेपी सब मौझूद रहे हैं दो बैठक के अहम बिंदू रहे हैं एक तो संभागों के विकास किस तरीके से संभागों में ब्लग अलग तरीके से विकास करना है दूसरा राहा है law and order पूरी तरीके से पुलिस की वेवस्था सुरक्षा वेवस्था इन तमाम अपराद पर ये बेठक आयोजित की गई है और इस बेठक में अलग अलग बिंदूओं पर चर्चा हुई है कि आखिरका केसे प्रदेश को नए मोडल के तोर पर हमें प्लाकर चर्चा की गई है इसके अलावा इस चर्चा की स्वागत भी जो हमारे भूपाल से विधाया के हुजूर सरामस्वर सर्मा ने कहा कि ये इस तरह की बेठक होईंगी ये नया एक तरीका है तो इससे और भी विकास में आगे हम आगे बढ़ेंगे और प्रधान मंत्री के नेत कारी कि ये